Hello everyone, welcome back on my channel. My name is Shashikant. अगर आप स्टूडेंट, टीचर, एडमिनिस्ट्रेटर या एकेडमिक से जुड़े हों तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आज हम भारत सरकार द्वारा लॉन्च एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां से आप फ्री में ऑनलाइन कोर्स करके अपने स्किल्स को बूस्ट कर सकते हैं। Without wasting any time let's get into the video. दोस्तों, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है स्वयं। स्वयं टाइप करने के बाद जब आप इंटर करेंगे जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा that is swayam central. उसके बाद स्वयं सेंट्रल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। ये भारत सरकार की स्वयं सेंट्रल की ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर के जो इंस्ट्रक्टर है वो इनके प्रोग्राम को डिजाइन किया और वही गाइड करते हैं। जैसे आप ऊपर देख सकते हैं about Swayam, all courses, national coordinator. अगर आप नेशनल कोऑर्डिनेटर पे जाके देख सकते हैं यहाँ पे 203 इनके पार्टनरिंग इंस्टीट्यूट है जो इनसे जुड़े हुए हैं और 9213 ऑलरेडी कंप्लीटेड कोर्स हो चुके हैं और thirty lakh ninety thousand four hundred nine eighty three जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑलरेडी इनरोल्ड हो चुके हैं। Twenty six lakh twenty nine thousand five hundred twenty six till to now exam के लिए रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और sixteen lakh fifty eight thousand twenty already successful certification ले चुके हैं। जिससे नीचे अगर स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं All India Institute of Technical Education, CEC, IGNOU, IIM Bangalore, NCERT, National Institute of Open Schooling, NITTTR, NPTEL और यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जैसे नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर के जो इंस्ट्रक्टर हैं जो इसके प्रोग्राम को डिजाइन किया है और वही हमें गाइड करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले पहले हमें साइन इन या फिर रजिस्टर्ड करना है। तो इसके लिए आपको जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे साइन इन रजिस्टर्ड का ऑप्शन दे रखा है। जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुल कर आएगा। यहाँ पे आप चाहें तो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से, गूगल अकाउंट या फेसबुक अकाउंट से इसे आप लॉगिन कर सकते हैं। मैं इसे गूगल अकाउंट से लिंक ओपन कर रहा हूँ। जैसे मैंने गूगल अकाउंट से ओके किया, कुछ ऐसा इंटरफेस खुल कर आया और मेरा जैसा आप देख सकते हैं ये अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन हो चुका है। अगर आप ऑल courses पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जितनी भी कोर्स अवेलेबल हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिख जाएगी। आप चाहे तो यहाँ पे फिल्टर करके भी देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर मैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ बैंगलोर से अगर जो कोई भी कोर्स करना हो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे courses हैं जो अवेलेबल हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी कोर्स करना चाहें वो कोर्स यहाँ से कर सकते हैं।
जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्टिव एनालिटिक ऑपरेशन मैनेजमेंट। इस पे सबसे अच्छी बात है यहाँ पे जो कोर्स स्टार्टिंग डेट है और इसका enrolment end date, exam date, सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। जैसे मैं ये कोर्स करके आपको इनरोल करके दिखा रहा हूँ, जैसे ऑपरेशन मैनेजमेंट के लिए, तो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके समरी में सबसे पहले एक इंट्रो वीडियो बनाया हुआ है जो कोर्स से रिलेटेड है। अगर आप राइट साइड में समरी में देख सकते हैं कोर्स टाइप क्या है, ड्यूरेशन कितने हैं, सिक्स वीक्स का है, स्टार्ट डेट जो है थर्टी फर्स्ट जून 2023 और एंड डेट है वो thirty April 2023। Exam date भी यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है जो 14 मई 2023 को होगा। और इनरोलमेंट डेट है, जो एंड डेट है, enrolment end date that is 15 मई 2023। मतलब आप चाहे तो इस कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। उसके बाद जैसे आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पे ये भी मेंशन किया हुआ है what you will learn. So इस वीडियो में आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे कोर्स लेआउट में सारी इंफॉर्मेशन दे रखी है जो क्या-क्या कोर्स यहाँ पे कवर किया जाएगा। उसके बाद बुक एंड रेफरेंसेस भी दे रखा है, जो इंस्ट्रक्टर है इंस्ट्रक्टर की भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ऑलरेडी दे रखा है। जैसे ये जो इंस्ट्रक्टर हैं उनके Indian Institute of Management Bangalore के इंस्ट्रक्टर हैं और उनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे रखी है। अगर कोर्स सर्टिफिकेट के बारे में बात करें तो यहाँ पे कोर्स सर्टिफिकेट के बारे में भी ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है passing marks, you are you will be eligible for certificate only if your score minimum forty percent in mid term और assessment and minimum forty percent in final exam. तो सबसे पहले इसमें क्या करना है, आपको ज्वाइन इन पे क्लिक करना है। जैसे आप ज्वाइन इन पे क्लिक करते हैं तो आपको अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पे फिल करना है, जैसे your name, mobile number, email ID, age group, gender, country, pin code, state, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, प्रोफेशन, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, किस ईयर में आपने ग्रेजुएशन पास किया है, ऐसी सारी इन्फॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं दो बॉक्स दे रखे हैं जहाँ पे I agree to Swayam term and condition, इसको इस दोनों बॉक्स को आपको चेक इन कर देना है। करने के बाद आपको simply update profile and join course पे क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करते हैं तो ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखा है। यहाँ पे लिखा हो जैसे आप देख सकते हैं thank you for registering for the courses, click the announcement tab for the important information.
इसको मैं बंद कर देता हूँ। यहाँ पे अनाउंसमेंट टैब में आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है, जो कब कब इसके एग्जाम होंगे और कब। उसके बाद अगर आप प्रोग्रेस में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोग्रेस में आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि आपका कोर्स कितना कंप्लीट हो चुका है। ऐसे जो भी कोर्स करना चाहे आप यहाँ पे कर सकते हैं। और इसके जो एग्जामिनेशन है, जो भी सेंटर आपको अलॉट होगा वहाँ पे जाके आपको एग्जाम देना होगा। कुछ कोर्स है जो फ्री है, कुछ कोर्स के लिए सर्टिफिकेट के लिए आपको पे भी करना होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। This is Shashikant signing off. Thank you.